पालिका और शाषन की राजनिती के चलते जो 84 परिवार सिफन कोड से बेघर कर दे गए थे आमाधी पार्टी लगातार उनके लिए संघर्श रत रही और आमाधी पार्टी के क्रांतकारी साथियों और सिफन कोड की जनता के संघर्श को देखते हुए आखिरकार पालिका जमीन शिफन कोड की जनता के लिए दी जा रही है क्या वो परियापत है जबकि वहाँ पर 56 फ्लैट पहले से बनने हैं और 84 फ्लैट और बनेंगे तो इतने फ्लैट बनाने की जगह वहाँ पर है ये पालिका सुनिशित करें कि वहाँ पर इतने फ्लैट बन सकते हैं और सारी सुचनाएं सारुजिन करे कि कितने लोगों को वहाँ पर विस्तापित किया जाएगा कब तक किया जाएगा और कितनी जमीन सिफन कोट की जनता को दी गई है और मेरा विधायक से भी अनरोध है कि जो कह रहे थे कि अगर पालिका जमीन चिन्नित कर देती है तो मैं दूसरे दिन से वहाँ पर अस्ताई निवास के लिए कारे प्रारंब कर दूँगा आज चार-पांच दिन बीच जाने के बाद भी कुछ नहीं हुआ तो जनता जानना चाहती है कि उनका भर्षी क्या है और ये कब तक वहाँ पर पूर्ण तहार विस्तापित हो जाएंगे इसके इसका रोड मैप पालिका और सासन को सिफन कोट की जनता के सामने रखना चाहिए या माधी पार्टी की मांग है